Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आ गया है सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र, सबसे बड़ा अस्त्र कल के एग्जामिनेशन के लिए रामबाण। तो कर रहे हैं 2022 का जो लास्ट ईयर का पेपर आया था 2022 का, आपका जो ऑल इंडिया स्कीम का जो पेपर आया था उसको करने से ज़्यादा फायदेमंद शायद ही कुछ हो। हम लोग कर रहे हैं बिल्कुल एग्जैक्टली लास्ट ईयर की स्कीम का पेपर। तो चलिए देखते हैं, एक एक करके सारे क्वेश्चन देखेंगे। पेपर बिल्कुल आपको ऐसा ही मिलेगा, आपके बोर्ड का भी पेपर बिल्कुल इस तरीके का ही मिलेगा। सामने इंस्ट्रक्शन दिए रहेंगे, विज्ञान लिखा रहेगा, इधर पे हिंदी का, हिंदी के क्वेश्चन और एक तरफ आपको इंग्लिश के क्वेश्चन। क्योंकि अभी पिछला पेपर इंग्लिश का था तो उसमें तो हिंदी जैसा कुछ होगा नहीं, मगर अब आपको जो पेपर मिलेगा वो थोड़ा अलग मिलेगा, सामने इंस्ट्रक्शन लिखे रहेंगे। तो चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन देखेंगे, इसके और में दूसरा क्वेश्चन है। हर क्वेश्चन में आपको एक इंटरनल चॉइस मिलती है। अच्छी बात ये होती है हर क्वेश्चन में क्या मिलती है आपको, इंटरनल चॉइस, या तो ये करो या तो ये करो। चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन। कुल्हड़ाज, कुल्हड़ लिखा, कुल्हड़ा disposable cups made is made up of clay and disposable cups paper cups both are used an alternative for the disposable plastic cups, which one of the two can be considered as a better alternative to the plastic cups. बताइए, मतलब एक चीज कह रहा है कि कुल्हड़ मतलब कि disposable cups made of clay, एक तो मिट्टी के बने हुए हैं और डिस्पोजेबल पेपर कप्स एक जो होते हैं पेपर के कप हैं। बताइए अच्छे अल्टरनेटिव कप कौन हो सकते हैं। तो ये देखिए आपके सामने मैंने टॉपर की आंसर शीट रख दी है। ये जो टॉपर है, जो बेस्ट आंसर शीट आपके बोर्ड में डाली है, देखिए क्या लिखा है, disposable paper cups can be considered as a better alternative. आपको लग रहा था कुल्हड़, बट कुल्हड़ नहीं, डिस्पोजेबल जो पेपर कप्स हैं उनको अच्छा अल्टरनेटिव माना जा सकता है प्लास्टिक कप का as compare to the कुल्हड़ास, because कुल्हड़ास can cause the land degradation, okay, and also removal of soil. ये किससे सॉइल निकालना पड़ता है, paper can be recycled, so it is a better alternative for plastic cup. मतलब आप किसका इस्तेमाल करेंगे यहां पर बताइए, पेपर के कप्स का। किसका इस्तेमाल करेंगे, पेपर के कप्स का इस्तेमाल कीजिए। तो पहला नंबर क्वेश्चन हो चुका है। चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन ये है, ह्यूमन बींग्स, ओहो सेकंड क्वेश्चन का तो आंसर लिखा ही नहीं है, तो सेकंड क्वेश्चन के सीधे हम क्वेश्चन चलते हैं। अगला देखिए जो आपको ये दिया गया, देखिए draw the electron dot structure of the following. आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बताना फॉलोइंग का, बट यार दूसरा क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूं क्योंकि मेरे मन में लग रहा है कहीं इंपॉर्टेंट हो तो देख लेते हैं। Human beings are most adversely affected by the biological magnification, state the reason why can ordinary washing of the edibles fruit and vegetables not reduce the effect of the biological magnification. क्योंकि यार जो केमिकल्स होते हैं उनके अंदर प्रेजेंट होते हैं, बाहर तो छोड़ो, तो बाहर की चीजों को तो आप धो करके दूर कर सकते हो, मगर अंदर की चीजों को धो के दूर नहीं कर सकते। वैसे मेरी बायोलॉजी डब्बा है, मगर शायद इसका आंसर हो सकता है, बाकी आप लोग पढ़ लेना। चलिए आगे चलते हैं। देखिए draw the electron dot structure of the following, cyclohexane butane. आ जाओ भाई देखते हैं टॉपर का आंसर क्या है। तो ये देखो भाई साहब साइक्लोहेक्सेन का बॉन्ड बनाया हुआ है। तो साइक्लोहेक्सेन आप जानते हैं एक दो तीन, चार, पाँच और कितना बेटा? छह। छह तो हो गया ना ये। यस, एक, दो, तीन, चार, है ना, पाँच और छह, बिल्कुल सही, सही बनाया मैंने बॉन्ड। अब देखो हर बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होती है? दो की। कितने की होती है? दो की। तो एक, दो, तीन, चार। तो देखिए यहाँ पे कार्बन के साथ और साथ में हाइड्रोजन तो लगाना ही पड़ेगा, एक एच, दूसरा एच, यहाँ भी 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 एच, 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 एच और एच। बस, तो आपको कुछ नहीं बनाना। देखिए यहाँ पे सी जोड़ दिया, एक देखो कार्बन इसके साथ शेयर करेगा, इसके साथ पेयर करेगा, ये बन गया पहला, ये बन गया दूसरा। अब इसको हर कार्बन के साथ को तो आपको दो, दो, दो आपको हाइड्रोजन भी जोड़ने हैं, तो एक हाइड्रोजन ये हो गया, एक हाइड्रोजन ये हो गया। दिख रहा आपको, समझ में आ रहा है ना? बना लेंगे ना कि नहीं बना पाएँगे?
बना बना ले।
अरे भाई ये कार्बन है, कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन इसके दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ पेयर कर जाएगा, इधर का एक इलेक्ट्रॉन दूसरे के साथ पेयर कर जाएगा। अब बच गए दो, तो भैया दो हाइड्रोजन के साथ पेयर करा दो। बोलो यस और नो। अब ऐसा आपको हर जगह के साथ होना। तो एक काम करना, पहले आप ये स्ट्रक्चर बना लेना सी, सी वाली, फिर इसके बाद इसके ऊपर बॉन्ड बैठाते जाना, तो जिससे कि ये गड़बड़ नहीं होगा, गंदा नहीं होगा, है ना। और बाकी ऐसा भी बनेगा तो फुल मार्क्स मिलेंगे। देखिए भाई साहब, तो ये क्या है? ये है साइक्लोहेक्सेन। क्या है ये? साइक्लोहेक्सेन। अगला स्ट्रक्चर दिखाते हैं आपको ब्यूटेन का। ये सब बना है ब्यूटेन का स्ट्रक्चर देखिए। तो ब्यूटेन क्या होता है? सी फोर एच टेन। क्या होता है? सी फोर एच टेन। तो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन और दस हाइड्रोजन आपको जोड़ने हैं। क्या जोड़ने? दस हाइड्रोजन। ये देखिए डॉट स्ट्रक्चर में one two three four five six seven eight चारों हो गए हैं ना, सबके दो दो। बोलो यस और नो। अब इसके बाद इसमें तीन हाइड्रोजन है तो एक दो तीन इधर से ये पेयर कर दी यार, सिखा रखा है यार, इसमें क्या बताऊं, बहुत सिंपल है।
बनता है ना?
बोलो क्लियर है? Any problem? Yes Shashwat, yes बोल रहे हैं कि नो बोल रहे हैं? अच्छा ठीक है, ओके। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number two done. Next question number three, Mendeleev वाला पार्ट हट चुका है तो इसको तो छोड़ दीजिए। मेंडलीफ द्वारा, आ, मैं हिंदी में क्यों आ गया भाई, मुझे इंग्लिश में जाना है। Yes, state the criteria by the Mendeleev for the creating the periodic table. तो भाई ये compare the position of the isotope element Mendeleev periodic table and in the modern periodic table. तो ये तो अपन काम करा चुके हैं, छोड़ दो इसको। क्वेश्चन नंबर थ्री में इंटरनल चॉइस नहीं दी गई है, तो ये मेंडलीफ वाला आंसर है ना। यस, ये है मेंडलीफ के आंसर, काफ़ी बड़ा आंसर लिखा है इन भाई साहब ने। ठीक है, चलिए खैर ये सिलेबस से हट गया तो अभी ज़्यादा इस पर डिस्कस नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर सीधे फोर पे आते हैं, प्लीज यहाँ पर ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, देखिए भाई आ चुका है आपका फेवरेट क्वेश्चन इलेक्ट्रिसिटी वाला। An electric heater is rated 1100 watt, operates at 220 volt, calculate the resistance and the current. भाई वेरी सिंपल है, फॉर्मूला होता है P equal to V square upon R, तो R equal to कितना हो जाएगा V square upon P, इससे आ जाएगा आपका रेजिस्टेंस। क्या आ जाएगा इससे? रेजिस्टेंस। दूसरा फॉर्मूला होता है P equal to V I, क्या होता है P equal to V I, तो I equal to P upon V से क्या आ जाएगी, करंट आ जाएगी।
उससे भी आ जाए।
तो दो चीज आपको निकालनी, करंट निकालनी है और रेजिस्टेंस। आपको पता क्या है, पावर पता है, वोल्टेज पता है, तो, तो चलिए पावर और वोल्टेज से निकाल लेते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आया है, बहुत ही प्यार से आप सॉल्व हो जाएगा। तो भाई साहब ने पहला पार्ट तो सॉल्व किया नहीं, भाई साहब ने दूसरा पार्ट सॉल्व किया है। ये पहला पार्ट था, ये की हो जाता है। बोलो बन जाएगा कि मैं करके दिखाऊं?
बन जाएगा बन जाएगा बन
चलिए अगला सेकंड पार्ट प्राप्त करते हैं। देखिए question, calculate the equivalent resistance of the following. लो भाई साहब, 10 और 10 कितना हो गया? 20, और 20 और 20 का पहला कितना होगा? 10 होगा कि नहीं होगा? 20 और 20 का पहला कितना होगा? 10, मतलब ये पूरा का पूरा बॉक्स कितना बन गया? 10, और 10 और 10 20, और 20 कितना? 40, तो आंसर कितना आएगा? 40 आएगा। तो कैलकुलेट इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस यहाँ पे आएगा 40 ओम, ये देख लीजिए भाई साहब, है ना। तो बाकी आपको मेहनत ऐसी ही करनी है। देखिए यहाँ पर आपको पहले डायग्राम बनाना है, 10 और 10 का पहले आपको 20 निकाल लेना है। ये देखिए, ये आपको 10 और 10 सीरीज में 20 आ जाएगा, 20 के साथ पैरेलल आपका कितना आ गया है? 10 आ जाएगा। फिर आपको टोटल सीरीज में कर देना है R one plus R two plus R three, समझ में आ गया? तो आंसर आ जाएगा 40। बोलिए क्लियर है? एनी प्रॉब्लम? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्या क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 5। अच्छा, suggest any two contraceptive method for to control the size of the human population, explain them. दो आपको मेथड बताने हैं ह्यूमन, पॉपुलेशन के साइज को कम करने के। चलिए तो देख लेते हैं अपन क्या लिखा हुआ है भाई साहब ने यहाँ पे। Yes, two contraceptive method for the control the size of the human population are, number 1 barrier method. Condoms can be used to prevent the fusion of male gamete with the female gametes. They do, they not only prevent, uh, pregnancy but also sexually transmitted disease को भी ये कंट्रोल करते हैं। बिल्कुल सही बात लिखा है। दूसरे देखिए, दूसरा लिखा है, ये क्या लिखा, mechanical barrier method, exactly mechanical barrier method, ठीक है ना। Copper T and IUCD intra uterine contraceptive device is implanted in uterus which prevent fusion of the male gametes with the female gametes.
uterine
Okay, ये फ्यूजन इसको रोकता है, तो ये भी आप, अ, यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट अगला देखिए, अ, इसमें थर्ड पार्ट भी दिया क्या? यस, हाँ चलिए थर्ड बी पार्ट है इसका। देखिए बी पार्ट क्या कह रहा है, देखिए, अच्छा एक ही पार्ट है, एक्सप्लेन देम, दूसरे पार्ट को भी एक्सप्लेन किया है। Uh, sex of the human, sex of the children will be determined by what they, what they inherit from the, the father. The sperm of the father is heterogenic, uh, that is 22 plus X and 22 plus Y. ये आई थिंक ये दूसरा क्वेश्चन है कि इसी का पार्ट है, ये, ये दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन होगा ये, ये दूसरा क्वेश्चन है।
इसी का कर दिया। दोनों कर दिया।
एक मिनट, एक मिनट, चलिए हाँ ये और वाला पार्ट है, तो ये और वाले पार्ट में ये फिफ्थ था, ये सिक्स्थ का पहला, सिक्स्थ का पार्ट था। वेट वेट बेटा, हाँ ये सिक्स्थ का बी पार्ट किया, कोई गलती नहीं, उसने फिफ्थ का ये कर दिया, इंडिपेंडेंट है। चलिए ये सॉल्व करना है हम लोग को। Justify the statement sex of the children will be determined by what they inherit from their father, इस चीज को जस्टिफाई करना है। यस, इस क्वेश्चन का आंसर दिया गया है। तो चलिए बायोलॉजी में तो केवल आपको सुना सकता हूं, मेरे को तो कुछ वैसे आता नहीं है। Sex of the children will be determined by what they inherit from the father. The sperm of the father is heterogenic, 22 plus X plus and 22 plus Y. The egg of the mother is homogenic, 22 plus X and 22 plus X. 23rd pair of the chromosome is called sex chromosome, determines the sex of unborn अनबॉर्न, इसके बाद क्या लिखा है, child. Yes, when a sperm 22 plus X fuses with the egg 22 plus X, uh, then a girl is born 44 plus XX. When a sperm 22 plus Y fuses with the egg 22 plus X, then a boy born 44 plus XY. Hence sex of children determined by X or Y chromosome of father. Father. चलिए इसको समझिएगा आप लोग अपने तरीके से, है ना, इसको आप लोग आई होप समझ गए होंगे तो अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ये और वाला पार्ट हो चुका है, अगला चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई साहब। ये देखिए question number 7, name the part organ of the human female reproductive system. Human female का रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट का, अ, ऑर्गन का नाम लिखना है। First, where contraceptive devices such as loop or a copper T is placed to the prevent pregnancy. Second part, which is blocked to prevent the transfer of the eggs. दूसरा पार्ट बताना, where formation of the green cells as ova takes place, where from where the embryo gets nutrition from the mother's blood. Okay, चलिए मतलब पूरा का पूरी जानकारी आपसे ऑर्गन के बारे में, ह्यूमन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पूछी गई कि कोई सी चीज कहाँ होती है। चलिए तो पहला देखिए, contraceptive devices like copper T और लूप आर प्लेस इन यूट्रस। कहां पे प्लेस किया जाता है इनको? यूट्रस टू प्रिवेंट प्रेगनेंसी, मतलब कॉपर टी वगैरह को यूट्रस में प्लेस किया जाता है, है ना। ओविडक्ट और फेलोपियन ट्यूब जो होती है, है ना, इज ब्लॉक्ड। ओविडक्ट या फेलोपियन ट्यूब को ब्लॉक किया जाता है टू प्रिवेंट एक्स, समझ गए ना। तो एक्स को रिमूव करने के लिए या रोकने के लिए किसको ब्लॉक किया जाता है? फेलोपियन ट्यूब को। आपने सुना होगा नसबंदी, क्या सुना होगा? नसबंदी। तो इसमें गांठ लगाई जाती है, फेलोपियन ट्यूब जो होती है इसको ब्लॉक किया जाता है, समझ में आया ना? यस। नेक्स्ट देखिए, the formation of green cells, uh, uh, the formation of green cells as ova takes place in ovary. कहां पे होता है फॉर्मेशन ओवा का? ओवरी में। ओवा का फॉर्मेशन कहां होता है? ओवरी में। After embryo gets unplanted, uh, unplanted on uterus wall, placenta helps providing. तो हेल्प कौन करता है भाई? प्लेसेंटा। कौन हेल्प करता है? Placenta providing nutrition to the embryo. Embryo को पोषण करने के लिए प्लेसेंटा जो होता है उसको खाना वाना वगैरह देने का काम करवाया करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरे भाई बायोलॉजी ने बड़ा हंगामा मचा रखा है इस क्वेश्चन पेपर में तो। चलिए question number 8, what are human made ecosystem? What are human made ecosystem? Give an example. Can a human made ecosystem become a self sustaining ecosystem? Give reason to justifying your answer. चलिए आइए पढ़ते हैं इस इकोसिस्टम के बारे में। Section B, yes, Human-made ecosystem are man-made eco artificial ecosystem where the biotic and abiotic components are manipulated by human beings for, uh, क्या लिखा है भाई मेरे,
दिक्कत।
for interaction, interaction for supporting life and for growing and reprodu-, reproducing. ठीक है, an example of human made ecosystem is aquarium. ठीक है भाई, ह्यूमन मेड इकोसिस्टम का एग्जाम्पल क्या है? एक्वेरियम है। देखिए टॉपर की कॉपी है, फुल इंटरेस्ट के साथ पढ़िए, ठीक है ना। ये राइटिंग थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, मतलब चेक करने वाले को भी थोड़ी प्रॉब्लम हुई होगी। A human made ecosystem can become a self sustaining ecosystem if a favourable condition are provided by human beings.
For example an aquarium if water is regulate regularly changed, है ना, regularly change, food is provided to the animals, food is provided to animals, तो ये बन जाएगा आपका एक इकोसिस्टम बढ़िया सा, है ना, जो पूछा गया इसके बारे में, है ना, human made ecosystem, exactly human made ecosystem के बारे में यहाँ पर पूछा गया है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। Yes, question number nine, state reason why carbon compound have low melting and boiling point. भाई साहब इसमें कोवेलेंट बॉन्ड होता है। कौन सा बॉन्ड होता है? Carbon compound do not conduct electricity because they don't have any free electron. Okay, carbon can form only covalent compound because they having four electron in outermost shell. Okay, they can't give their all four electron and they can't take four electrons to make ionic bond, to make ionic bond, yes, to fill their outermost orbital, so they can only make a covalent bond. Yes or no? Yes. Answer देखते हैं। Carbon compound have the low melting point and the boiling point. They have a strong bond. They if they have a strong bond within the molecule, but the intermolecular forces is weak. Yes, है ना, so uh, they have low melting and boiling point. I, I am not completely agree with this question. They have a strong bond within the molecule but the intermolecular forces are weak. भाई इससे अच्छा लिखना चाहिए कि उनमें कोवेलेंट बॉन्ड पाया जाता है। क्या पाया जाता है? एक तो आप यहाँ पे बात कर रहे हो स्ट्रॉन्ग की और यहाँ पर आपने बात कर दी किसकी, वीक की, तो ये कॉन्ट्राडिक्टरी है थोड़ा सा, है ना, तो इसलिए यहाँ पे क्या होना चाहिए कि इनमें जो होता है कोवेलेंट बॉन्ड होता है, है ना, और कोवेलेंट बॉन्ड के कारण इनका vapour melting point and boiling point क्या होता है, लेस होता है। क्या होता है? लो, लेस होता है। यस, ओके, ये हो गया पहली चीज। सेकेंड पॉइंट है इसका, carbon compound are formed by the uh, sharing of electron, they have no charge particle, charge instead of charge particle you must write here free electrons, free electrons. यहां पर इसको क्या लिखना चाहिए भाई को, फ्री इलेक्ट्रॉन्स और फ्री वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिख दिया आखिर, है ना। Hence they do not conduct electricity in any state. Okay भाई बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, yes, carbon can form only covalent compound because they can not lose their और फुल वैलेंस इलेक्ट्रॉन, मैंने बताया था इसको, है ना, to form C plus anion, C plus N cation, C plus four cation. Yes और नो? कार्बन चारों इलेक्ट्रॉन दे नहीं सकता है, यस और no? As they have large atomic size and weak force of attraction and a large energy is required to remove valence electron, है ना, रिमूव वैलेंस इलेक्ट्रॉन। अब जैसे यहाँ पर भाई ने लिखा as they have large atomic size, भाई मैं एग्री नहीं करता हूँ कि बहुत बड़ा साइज होता है कार्बन का। कार्बन का साइज इतना बड़ा होने के कारण नहीं है, बल्कि साइज छोटा होता है, इसके कारण न्यूक्लियस का अट्रैक्शन बहुत ज्यादा होता है। अगर बड़ा साइज होता सोडियम टाइप तो चार इलेक्ट्रॉन आप निकाल भी सकते थे, बट साइज क्या है यहाँ पर छोटा है। अब आप देख लीजिए बेटा, आप, आप मेरी जो बात कर रहे थे, मैं कह रहा था देखिए चेकिंग का स्तर, जिसकी मैं बात कर रहा था चेकिंग की बात, आप ऊपर की केवल लाइनें सही लिखिए। अब इस कॉपी को सीबीएसई ने अपनी मॉडल कॉपी के तौर पे डाला है। किस पे डाला है? मॉडल कॉपी पे, समझ रहे हैं? मतलब ऊपर की लाइनें आपकी सही हैं, उसने विश्वास दिला दिया है, और ये मॉडल कॉपी है तो समझ लो भाई।
बोलो क्लियर है ना? तो थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। Size and weak forces of attraction and the large energy is required to remove valence electron. Carbon can not gain four valence electron to form C minus four anion. Carbon के पास इतनी दम नहीं है कि C minus four anion बना सके। As it is impossible for a proton to hold 10 electron. 6 proton को 10 इलेक्ट्रॉन होल्ड करने के लिए ताकत बहुत चाहिए, यस और नो? और उसमें साइज छोटा होता है, रिपल्सन इतना ज्यादा हो जाएगा चार इलेक्ट्रॉन्स जो ले रहे हैं उनके बीच में कि ये स्टेबल नहीं रह पाएगा। बोलो आ गया समझ में ना? In the valence shell. So carbon can share 4 valence electron with other atom to form covalent compound. बोलो डन, एनी प्रॉब्लम? यस और नो? नो कि यस? <laughs> समझ में आ गया।
नो
अच्छा नो प्रॉब्लम, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ओके, सेकंड पार्ट देखिए इसका। What is a homologous series? A series of compound having the same functional group and having a difference of CH2 molecule, having a difference of CH2 molecule. Successive find the difference in their molecular mass. तो बेटा एक CH2 molecule का फर्क होता है, बोलो हाँ, तो कार्बन का हो गया 12, दो हाइड्रोजन का हो गया 2, तो आंसर कितना हो गया 14।
Fourteen.
Two consecutive member of the homologous series. State how homologous series of, of carbon compound following property with variation, vary with the increase, uh, increase in molecular mass. कह रहा है कि बताइए कि क्या होगा अगर ये साइजेस, ये चीजें बढ़ रही है, मॉलिकुलर मास बढ़ रहा है। तो समझो मैं क्या बोल रहा हूं। जैसे आपके पास कोई होमोलोगस सीरीज मान लो एल्केन की C H four, C two H six, C three H eight, size बढ़ने के साथ साथ क्या चेंजेस आएंगे?
C H
Number 1 melting and boiling point क्या होगा, दूसरा केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होंगी।
बढ़ेगा।
तो देखिए केमिकल प्रॉपर्टीज सेम रहेंगी, केमिकल प्रॉपर्टीज क्या रहेंगी? सेम रहेंगी। बोलो यस और नो। अब मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा? इंक्रीज होगा। मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा? इंक्रीज होगा, क्योंकि उसका मॉलिकुलर वेट इंक्रीज हो रहा है, फिजिकल साइज इंक्रीज हो रहा है, तो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट को भी क्या करना पड़ेगा? इंक्रीज करना पड़ेगा। बोलिए क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए। अब देखिए, अ, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, yes question number 10, question number 10, okay. तो ये तो भाई साहब अपना जो क्वेश्चन नंबर 10 है ये मेंडलीफ टेबल का है, जो इस वर्ष हट गया सिलेबस से, तो इसको अपन करने वाले नहीं है। यस, क्वेश्चन नंबर 10 में लॉ ऑफ ऑक्टेव पूछा गया है, जो कि हमको करना नहीं है।
क्या दिखा?
वेट, चलिए क्वेश्चन नंबर 11 पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 11, देखिए question number 11, what is a solenoid. देखिए ऐसा क्वेश्चन आता है, what is a solenoid, draw the pattern of the magnetic field lines around a current carrying solenoid, mark the pattern of the region where the magnetic field is uniform. तो भैया मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म कहाँ होता है? अंदर, इनसाइड द रीजन में। और उसको डायग्राम आपको बनाना है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन आया, देखिए इतना अच्छा क्वेश्चन है। Solenoid, it is a coil of many circular turns insulated copper wire, है ना, wire wrapped closely in the form of cylinder, wrapped closely in the, closely in the form of cylinder. ये देखिए आपने बना दिया है, कोई नॉर्थ ले लो कोई साउथ ले लो, और अंदर जो इसके फील्ड होता है, बाहर तो नॉन यूनिफॉर्म होता है, नॉर्थ से निकलेंगी साउथ में जाएंगी, घूम करके फिर वापस आएंगी, और
जाए
गलत।
यहाँ पे भी देखिए नॉर्थ से निकलेंगी साउथ में जाएंगी। बोलिए यस और नो।
क्लियर है?
सेम जो
हाँ ठीक है। अब देखिए क्या कह रहा है इसमें, सिलेंडर हो गया है। Inside the coil the lines of magnetic field are parallel, so the magnetic field is uniform inside the coil. बोलिए क्लियर है? यस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 12 है। क्वेश्चन नंबर 12 में देखिए क्या कहा गया है। In a diagram given below, coil 1 is connected in a series with a battery and plug key, plug key while the coil 2 is connected with a galvanometer. तो देखिए coil number 1 है, यहाँ बैटरी लगी हुई है और ये coil galvanometer है, ठीक है ना। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत अच्छा question. Why does the galvanometer show deflection only when a key plug key, uh, when a key is plugged and not when a steady current flows through the circuit? देखिए कह रहा है कि पहला कि आपका ये डिफ्लेक्शन तभी शो करता है जब आप की को इंसर्ट करते हो। तो बेटा जैसे ही आप की को इंसर्ट करते हो करंट फ्लो होती है, करंट फ्लो होती है तो इससे क्या बनता है, मैग्नेटिक फील्ड। वो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है क्योंकि करंट धीरे धीरे बढ़ेगी तो मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ेगा। तो जब तक मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है, फैराडे ने बताया था कि जब तक मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है तब तक इंड्यूस करंट बनती है, इंड्यूस करंट बनती है। तो इसमें जब तक मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा इसमें भी इंड्यूस करंट तभी तक बनेगी, यस और नो। और ये इसमें आपको गैल्वेनोमीटर शो करेगा। बट जैसे ही करंट अपनी मैक्सिमम लेवल पे पहुँच जाएगी, जैसे ऑन कर दोगे थोड़ी देर के बाद करंट फिक्स हो जाएगी, करंट फिक्स हो जाएगी तो मैग्नेटिक फील्ड भी क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा, करंट बदलेगा नहीं।
हो जाएगा।
और मैग्नेटिक फील्ड नहीं बदलेगा तो यहाँ पर करंट भी चेंज बदलना, करंट यहाँ पे करंट डेवलप नहीं होगी, करंट डेवलप नहीं होगी, क्योंकि फैराडे ने बताया था कि करंट तभी तक डेवलप होती है जब तक मैग्नेटिक फील्ड बदलता है।
तो बंद रहेगा।
यस और नो? यस, तो पहला आंसर आ चुका है अपना। दूसरा, what is observed in the galvanometer when the key is plugged out. बेटा जैसे ही आप की को प्लग आउट करोगे, मतलब की को आप जैसे ही निकालोगे, करंट बताओ चलते से कम हो जाएगी ना, करंट फिर से कम होगी तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, घटेगा। बोलो यस और नो। इससे घटेगा तो इससे भी घटेगा, बोलो हाँ, मतलब मैग्नेटिक फील्ड में फिर से चेंज होगा तो ये कांटा फिर से हिलना शुरू हो जाएगा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड में चेंज हो रहा है। बोलो यस कि नो?
होगा तभी या तो बढ़े या घटे।
एग्जैक्टली, मैग्नेटिक फील्ड या तो बढ़े, एग्जैक्टली या तो बढ़े या तो घटे, मुद्दा चेंज का है। बोलो समझ में आ गया ना। State the conclusion based on the observation of this activity. भाई कंक्लूजन ये होता है जब तक है जहां, जहां मतलब मैग्नेटिक फील्ड में चेंज, जब तक मैग्नेटिक फील्ड में चेंज होगा तब तक करंट इंड्यूस होती रहेगी और मैग्नेटिक फील्ड में चेंज हो बंद हो जाएगा तो करंट इंड्यूस नहीं होगी। बोलो आ गया समझ में? First part, when current through the ABCD is pass, AB will experience a downward force, CD will experience a upward force. ओ भाई साहब, ट्वेल्थ का पहला पार्ट, इसमें क्या मोटर भी दे रखी है क्या? इसने मोटर की बात कर दी है, हाँ तभी तो, यस तभी तो फोर्स वाली बात आ गई है। चलिए तो दूसरा क्वेश्चन इसने कह दिया है कि इसमें कहाँ लगेगा। चलिए आइए, खैर एनीवे ओके, ये देखिए मोटर दी गई है, ये आपके सामने जनरेटर दिया गया, मोटर नहीं है। देखिए ये करंट जा रही है, बोलिए यस और नो। अब देखिए करंट यहां से जाएगी तो इसमें करंट इधर की ओर जा रही है, बेटा ध्यान दीजिए प्लीज। अब देखिए अब ये करंट इधर से इधर जा रही है, अब पूछ क्या रहा है देखिए, अब पूछ रहा है state the direction in which arms A B and C D will experience a force. बताइए फोर्स कहां लगेगा? Yes, Fleming right hand rule, सब लोगों को मैंने राइट हैंड रूल सिखा रखा है। क्वेश्चन में आपसे वेट फोर्स पूछ रहा है, फोर्स आपसे पूछ रहा है, लेफ्ट हैंड रूल लगेगा, क्या लगेगा? लेफ्ट हैंड रूल, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है ना। तो आपसे क्या पूछ रहा है कि फोर्स कहां लगेगा, identify the direction of force. देखिए अगर आपसे मोटर जनरेटर, मोटर के बारे में पूछ रहा है, ये, ये फिलहाल सॉरी मोटर है बच्चों, क्योंकि यहाँ पे बैटरी लगी हुई है, बैटरी लगी हुई है और बैटरी का यूज करके आप देखिए कॉइल को घुमा रहे हैं, कॉइल को क्या कर रहे हैं, घुमा रहे हैं। तो ये डिवाइस क्या है बेटा, इलेक्ट्रिक मोटर। क्या है ये? इलेक्ट्रिक मोटर। बोलो क्लियर हो गया ना? हाँ, और अगर आप घुमा करके बिजली पैदा करते तो क्या होता है, इलेक्ट्रिक जनरेटर। आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया कि घूमेगा का, ये मोटर का मोटर नहीं है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में आपसे फोर्स पूछा गया है। No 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 no, generator नहीं है बेटा, क्वेश्चन में आपसे फोर्स पूछा गया, आपके सिलेबस से मोटर की वर्किंग हटाई गई है बट फोर्स नहीं हटाया गया है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है। चलिए देखिए, तो देखिए लेफ्ट हैंड निकालिए, मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से लेके साउथ, ये देखिए नॉर्थ से लेके साउथ की तरफ आपका मैग्नेटिक फील्ड लगेगा, ये लीजिए नॉर्थ से लेके साउथ मैग्नेटिक फील्ड। करंट की डायरेक्शन देखिए कहां कर दी है, करंट की डायरेक्शन है अपवर्ड, कहां करंट की डायरेक्शन अपवर्ड। इस तरीके से कर दीजिए अपने हाथ को, यस, एक काम करो इतना परेशान मत हो, ऐसा कर दो, दिख गया, क्लियर हो गया। अब देखिए आपका अंगूठा कहां जा रहा है, नीचे, कहां जा रहा है, नीचे, मतलब इस वाले पर फोर्स कहां लगेगा, डाउनवर्ड लगेगा, कहां लगेगा, डाउनवर्ड लगेगा। यस, तो when a current pass through the ABCD pass AB experience a downward force, कौन सा फोर्स, डाउनवर्ड। अब एबी पे अगर डाउनवर्ड लग रहा है तो सीडी पे कहां लगेगा, अपवर्ड, सीडी पे कहां लगेगा, upward, and CD will experience a upward force. बोलिए क्लियर है। चलिए नेक्स्ट वाला पार्ट देखते हैं कि नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में कहां क्या कहा गया है। ये तो पहला पार्ट था फोर्स के बारे में। Identify the part of the electric motor that reverses the flow of the current in coil ABCD. भैया ये जो पार्ट होता है, ये जो दिख रही है आपको रिंग है ना, इसमें ये क्या करती है, करंट की डायरेक्शन को पलटती हैं, इनको बोलते हैं स्प्लिट रिंग। क्या बोलते हैं इनको?
स्प्लिट
तो भैया दूसरे पर P and Q reverses the direction of the flow of current in coil ABCD, these are called split ring. इनको क्या बोलते हैं हम, स्प्लिट रिंग। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, तीसरा क्वेश्चन क्या कहा गया देखिए। Third question, after the reversal of the flow of the current in the coil ABCD, state the direction in which ABCD, AB and CD will experience a force. देखिए कह रहा है कि अगर डायरेक्शन करंट की पलट दी जाए तो भैया तो फोर्स भी उल्टा हो जाएगा। ए बी पर डाउनवर्ड लग रहा था तो ए बी पर कहां लगेगा, अपवर्ड, और सी डी पर अपवर्ड लग रहा था तो सी डी पर कहां लगेगा, डाउनवर्ड। तो आंसर चेंज कर दीजिए, ये देखिए, हाँ rule which is applied, okay एक मिनट ऊपर चलना भाई। After reversal the flow of the current in the ABCD, side A B will move upward and side C D will move downward. तो जिस पे अपवर्ड लग रहा था उस पे डाउनवर्ड, जिस पे डाउनवर्ड लग रहा था उस पे अपवर्ड। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए।
Name the rule which is applied to determine the direction of force. बोलो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड की right hand? Left hand. And a current carrying conductor place in a magnetic field. Answer is this rule is called Fleming right hand rule. Rule which is applied to determine the direction of the force in a current carrying conductor in a magnetic field is Fleming left hand rule. बोलो क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 आ चुका है भाई साहब। How do Mendel experiment show that the traits are inherited independently? How do Mendel experiment, Mendel experiment कैसे शो करता है कि जो ट्रेट्स होते हैं इनहेरिट इंडिपेंडेंटली, जो इनहेरिटेड आते हैं वो इंडिपेंडेंट हुआ करते हैं, इसको एक्सप्लेन करो, है ना। चलिए तो ये मेंडल का एक्सपेरिमेंट लिखा हुआ है, आप इसको एक बार पढ़ लीजिए। स्क्रीन में पॉज कर देता हूं, जल्दी से इसको पढ़ लीजिए। हाँ, ये इसका सेकेंड पार्ट है, ये भी पढ़ लीजिए। देखिए ये भी इसका सेकेंड पार्ट है, ये भी इसको पढ़ लो। ओके, देखिए क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है study the following electric circuit which is the resistor arrange in the arms ABC. बहुत बढ़िया भाई, क्या डायग्राम दिया है देखिए। क्या कह रहा है, find the equivalent resistance of the arm. देखो बैठे बैठे निकालें, बोलो 5 और 10 कितना 15, और 15 और 15 कितना 30, मतलब है ना 15 और 15 30 हो गया, तो यहां पर भाई साहब 30 का लग गया।
पंद्रह हो गया।
बोलो क्लियर है। अच्छा नीचे देखिए 30 और 20 कितना 50, और 50 और 10 कितना 60, मतलब यहां पर कितने का लगा हुआ है 60 ओम का लगा हुआ है। ओके ठीक है, और यहां देखिए कितना लगा 20 और 15 और 5, 15 और 15 कितना हो गया 5, 20 और 20 20 कितना हो गया 40।
चालीस।
मतलब ये डायग्राम कुछ ऐसा है कि 40 के साथ सीरीज में लगा है 30 और 60 का पैरेलल, 30 और 60 का पैरेलल। तो चलिए पहले मैं 30 और 60 का पैरेलल निकाल लेता हूँ। One upon R equal to one upon thirty plus one upon कितना बेटा 60। बोलो यस और नो।
तो फोर्टी फाइव आया ना।
तो one upon R equal to thirty और 60 का एलसीएम कितना आएगा यार, पक्का 30 और 60 का एलसीएम, 30 और 60 का एलसीएम 15 से करिए, 15 से 2 बार 30 और 15 चौके 60, ठीक है ना। फिर 15 से 2 एक दो और 2 वन जा टू, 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 बिल्कुल 60 आ गया। कितना आ गया 60, 32 जा 60 और ये कितना हो गया 1। क्लियर है। 2 प्लस 1 कितना हो गया 3 और 3 अपॉन 60 मतलब 1 बाई ट्वेंटी। पलटी मार दिया तो आर इक्वल टू बोलो कितना आ गया 20, कितना आ गया 20। तो यहां पर आपके पास में टोटल कितना लगा 40 और 40 के साथ में बोलो कितना लग गया है 20 ना आया, तो टोटल कितना हो गया 60, टोटल कितना हो गया 60। तो टोटल 60 ओम है। और तो आंसर पहला आया, what is the answer resistance of arm A. Arm A कहाँ है भाई साहब, आर्म ए ये पूछी गई है, ध्यान देना क्वेश्चन में, जोश में होश नहीं खो देना। तो आर्म ए का हो जाएगा कितना बेटा 40, कितना हो जाएगा 40, बिल्कुल सही है। अगला देखिए, calculate the equivalent resistance of the parallel combination of arm B and C. तो भैया बी और सी का इक्विवेलेंट कॉम्बिनेशन कितना आया है 20 आया है, बिल्कुल सही बात है।
ट्वेंटी।
डिटरमाइन द करंट, तो करंट के लिए तो टोटल रेजिस्टेंस लगेगा, तो यहां का 40 और यहां का 20 कितना हो गया है 60। बोलो यस और नो, तो टोटल तो 60 हो गया।
हाँ I R
Now I equal to V upon R, बेटा वी कितना है अपने पास में 6 है, कितना है 6, और आर कितना आया बेटा 60।
two twenty.
काटा कुटी कर दो, बोलो one upon ten, one upon ten बोलो तो 0.1 एम्पियर, बोलो यस और नो।
तो आंसर कितना आएगा? डिटरमाइन द करंट, आंसर आएगा 0.1 एम्पियर। बोलिए एनी प्रॉब्लम? अब दूसरा वाला क्वेश्चन आर का है, देख लेते हैं भाई साहब ने क्वेश्चन जो किया आंसर हमसे मैच कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। ये देखिए पहले वाले का कितना आ गया है? 40 ओम, बिल्कुल हमारा आया है। दूसरे वाले का कितना आया बेटा? 20 ओम, ये भी हमारा आया है। तीसरे वाले का कितना आया है बेटा? 60 ओम, ये भी हमारा आया है। और 6 वोल्ट से डिवाइड करने पर 0.1 एम्पियर, क्या बात है, बिल्कुल सही आया भाई साहब, तैयारी पूरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका जो सेकेंड पार्ट है, सेकेंड पार्ट देखते हैं। Determine the current flows in the ammeter when the arm B withdrawn from the circuit. अच्छा, इसी क्वेश्चन में कह दिया और वाला कह रहा है कि करंट निकालो अगर आर्म बी हटा दी जाए, आर्म बी यहां से हटा दी जाए। देखो बेटा क्वेश्चन को देखो, अगर कह रहा है, कह रहा है कि दूसरा वाला क्वेश्चन कह रहा है कि आर्म बी हटा दिए, बेटा पूरा पूरा क्या बन जाएगा?
हो जाएगा सीरीज।
सीरीज बन जाएगा, बन जाएगा ना। तो ये 40 और 40 और 10 50, 50 और 20 70 और 70 और 30 कितना 100, मतलब 100 ओम वाला सीरीज सर्किट बन जाएगा, 100 बटे छह आ जाएगा, बिल्कुल सही। चलिए अगला देखिए, अ, अगला है ये वाला हो गया, दूसरा वाला क्या है? डिटरमाइन द, अ, करंट हो गया ये, ये वाला पार्ट। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 15, 15 वाला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए कि 15 वाला क्वेश्चन आई थिंक बायोलॉजी का दिख रहा है, ये देख लेते हैं, फिर भी पढ़ देते हैं। The modes by which the various organism reproduce depend by the body design organism. भाई बहुत बड़ा क्वेश्चन है, प्लीज इसको आप लोग एक बार पढ़ लो, 2 मिनट के लिए रोक करके इसको अब मैं पॉज कर रहा हूं, आप लोग इसको पढ़ लीजिए पहले। ओके, यदि आपने इसका पहला पार्ट पढ़ लिया है तो 15 का मैं देखता हूं कौन सा पार्ट किया है। यस, ये देखिए 15 का पार्ट किया हुआ है, ठीक है ना। Uh, Leishmania is the name of the organism which binary fission takes place under the fixed orientation. Uh, this disease caused by the organism Kala-azar, है ना। तो ये देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। सेकंड पार्ट देखते हैं, देखिए इसका सेकंड पार्ट है और थर्ड पार्ट है, इसको भी पढ़ लीजिए। सेकंड पार्ट क्वेश्चन का क्या है, list any two advantages of the producing plant through the vegetative propagation. C question है, explain the process of budding in hydra. चलिए इसका आंसर दिखा देता हूं। Two advantages of the plant producing through the vegetative propagation are new plants are genetically smaller to the parent plant. Plants grown by this method show yearly flowering, early flowering, ठीक है। सेकंड पॉइंट है, it is used method to grow plant which do not bear seeds. तो ये भाई इसके सारे आंसर हो गए हैं, बायोलॉजी वाला पार्ट है। और वाला क्वेश्चन पढ़ देता हूं, व्हाट हैपेंस व्हेन, देखिए और वाला question, what happens when, first है a spirogyra filament matures and attains a considerable length, and second part है a spirogyra rhizopus burst in the maturation. चलिए तो ये क्वेश्चन की नॉलेज तो मुझे नहीं है। और यहाँ पर आपका जो पिछले साल का जो पेपर था यहाँ पर फिनिश हो चुका है। और ये देखिए आपका ये फाइनली पेपर, अच्छा सी वाला पार्ट भी है इसमें, सी वाला पार्ट अपन ने पढ़ लिया था, it is use to method grow plants. अच्छा सी वाला पार्ट क्या है, देखिए सी वाला पार्ट नहीं पढ़ पाए थे, बडिंग लिखा हुआ है कुछ करके। Budding is a asexual method of the reproduction takes place in multi cellular organism like hydra. A bud grows on parent organism which contain is, uh, regenerative cells. The buds develops into a new Individual and detach, detach ये, uh, itself from parent organism to live like a new organism, ठीक है ना। चलिए तो ये हो गया है अपने पास, ये पूरा पूरा हो गया है, तो डन। 2022 का हमारे पास क्वेश्चन पेपर डन हो चुका है। ओके यस, तो कैसा लगा दोस्तों आपको ये SOLUTION जरूर बताइएगा।
आपने डायग्राम बनाया।
Thank you so much for being with lokesh sir unlimited study zone. All the best for the exam.